तो ऐसे विश्यों को लेकर के जहां सिक्षण संस्तानों में पढ़ रहा चात्र जहां आज स्ट्रेस से जहां जूज़र आए जह हम देखते हैं कि इतने सुसाइट सम्म लोगों को पिछले डीड़-दोस सालों में देखने को सिक्षण संस्तानों मिल रहे हैं कि इड्मिस्येशन को भी समझना पड़ेगा कि किस तरह से उस चीज से ओवरकम किया जा सके ताकि मिनिंगफुल एंड हैपी लाइफ जो है स्टुएंटी हो सके जेज देविच नशे नो लेके चिंता जाहिर की जा रही है क्योंकि नौजवान पीडी जो है स्टुड़न्ट लाइफ में ही जो नशे की तरफ बढ़ रहे हैं तो इसको लेके भी कुछ खास बात हुआ जिसमें हम देख रहे हैं कि नशा कुरी की जहां बात करी दें कि पंजाब तो उससे ग्रसित है ही अगर स्टुड़न्ट में जिन जैसे कि मैंने पहले काया भी नशे को लेकर कही न की रुज़ान बढ़ता जा रहा है तो चंडिगर्ण में ऐसी कोई मुहीम चलाई जाएगी जिससे नशे से नौजवानों को दूर रखा जासेगा और पंजाब उनिवर्सिटी या चंडिगर्ण के अंदर और कोई भी कॉलिज का कैंपस इससे अच्छूता नहीं रहेगा दा फेक्ट नूज देख रहे हूं मैं हात ओडिनल विजेवोरा बिते दिनों दिल्ली दे विच राश्टी अधिवेशन एवीप दा होया तो जी दे विच ग्रह मंत्री देश दे अमिशा पहुंचे सन तो कई परस्ताव पारित जड़े है अधिवेशन दे विच किते गई तो आज सदना राहूर राणा जड़े नैशनल सेक्टरी ने एवीप दे तो नाली पंजाब चंडिगाट कैंपस दे प्रेजडेंट रजज जी मजूद ने ता राहूल जी की करना चाहोगे जड़ी एक अधिवेशन होया दिली दे विच ते आज चंडिगाट पहुंचे हो की खास गल्ला रखके आयो जी ऐसे प्रेस वारता का मुख्या उदेश यही था कि जो अधिवेशन में हमारा जो चार दिन साथ दिसंबर से तस दिसंबर तक अधिवेशन चला उस अधिवेशन में क्या-क्या बाते हुई और नई कारेकरणी की गुष्णा हुई जहां अलग-अलग परसनेलेटी से अधिवेशन में आई थी जिन्होंने समाज के लिए देश के लिए शिक्षन संस्थानों में एव करना क्यों आविशक है और वो भी उस अधिवेशन में ऐसी अलग-अलग बाते हुई जिसमें अलग-अलग परस्ताव ऐसे कुलमला करके छे परस्ताव भी जहां पारित हुए तो ऐसे विश्यों को लेकर के जहां शिक्षन संस्थानों में पढ़ रहा चातर जहां आज हम लोगों को पिछले डिड़ दो सालों में देखने को सिक्षन संस्थानों में मिल रहे हैं तो उसके पीछे का कारण क्या है कि हम लोगों को समझना पड़ेगा और उसके लिए हम लोगों को सिक्षन संस्थानों में वो चाहे औरनाइशन ही ना हो स्टुएंट औरनाइशन division में रहा तो रहुल जी बात करें तो कौन-कौन से प्रस्ताव जो है वारित किये गे जो ABP अपने आगे के प्रोग्राम में क्लिक आगई जी ऐसे एक उल्मिलाकर के छे प्रस्ताव के जिनकी मैं बात कर रहा हूँ एसे एक प्रस्ताव जहां गुरुबता पूरवक शिक्षाई परिसर में होनी चाहे लेकिन साथ इसाथ में उस Siddhas useless को जीवयत भी रहनना चाहे इसको लेकर के वहां ब डाईतव है हमारे समाज के प्रती क्या समेदना है उस चीज को भी उस परसाब में जहां बात कीगए और आखिर में वो पारित भी हुआ दूसरा परसाब जिस से की परेवरन को लेकर के पारित हुआ की परेवरन को लेकर के एक चात्र होने के नाते चात्रों की जिम्हदारी इस परेवरन को लेकर के है वो सिर्फ चात्रों तक सीमितना रहे वो आम जनता में भी समेदना है परेवरन को लेकर का है हम देखी रहे हैं कि इस तरह से हाल फिल में आभी 35 % को लेकर के अदिनियम पास किया गया पार्लेमेंट में तो वह पारलेमेंट में जो पास अदिनियम हुआ वह देखते कि स्टेट में भी जल से जल पास हो ऐसा आशा जो है विडार्थी-वश्थ करती है और आने वाले जह महिला सिर्फ कार्यकरता के तोर पर ईनहीं महिला नेत्रित्रो करता के तोर पर आगे बढ़ेजि इस अधिनियमसे आने वाले सम के देखने को मिलेगा ऐसी आशा इस अधिनियम के पारित होने से लग रही है और ऐसे कुल मिला करके छे प्रसाव जो ऐसे अलग लग विशों को ले करके छे प्रसाव कुल मिला करके पारित किये गए देज देविच नशे नो लेके चिंता जाहिर की जा रही है क्योंकि नौजवान पीडी जो है स्टूडन्ट लाइफ में ही जो नशे की तरफ पड़ रहे हैं तो इसको लेके भी कोई खास बात हुआ जी एक प्रसाव स्वस्थ जीवन शेली युवाओं को अपनानी पड़ेगी ऐसा प्रसाव भी विदार्थी पशद ने इस अदिवेशन में पारित किया जिसमें हम देख रहे हैं कि नशाखुरी की जहां बात करी रहे हैं कि पंजाब तो उससे ग्रसित है ही और किस तरह से इस ग्रसित होने के कारण समाज के लिए कितना बड़ा नुकसान है यह हमें देखने को मिली रहा है इसलिए उस अदिवेशन में हमने ये भी चर्चा कि कि उन चात्र चात्राओं के युगाओं को कैसे वहां से निकाला जाए और उनके जीवन में योग की महतोता क्या है खेल की महतोता क्या है और इस माध्यम से हम लोग कहीं न कहीं वहां से उस चात्र चात्राओं को शिफ्ट करने का प्रयास आने वाले समय में सिक्षन संसाने वो करने का प्रयास भी करेंगे अगर आप बोलें कि कहीं पे हमारे नेत्रत्व में कोई कमी रही या किसी और प्रकार के कारण रहे हार के लिए तो मैं मानता हूँ कि वे कोई कारण नहीं है परन्तु हाँ एक सभी विद्यार्थी परिशद जब भी जीत की तरफ अग्रसर होता है तो इस उनिवर्सिटी के अंदर ऐसा है कि बाकी संगठन आपस में मिलकर ABVP को हराने के लिए लग जाते हैं लेकिन फिर भी विद्यार्थी परिशद एक ऐसा संगठन है जो इस उनिवर्सिटी में सबसे बड़ा छात्र संगठन है जिसको छात्रों का सबसे जादा समर्थन प्राप्त हुआ है और मैं हार का कारण कोई प्रत्य कारण नहीं मानता प्रत्तु ये जरूर कारण मानुगा कि सभी संगठन ABVP के चातर संग में आने से कहीं न कहीं उनके मन में एक डर है एक दबाव है कि यदि विद्यार्थी परिशद चातर संग में आती है तो जो कारे वो भिना चातर संग में आयोए करते हैं पूरे साल उनिवर्सिटी के दर चाहिए वो हम समाजिक कारे हो चाहिए वो स्टूडेंट की एजुकेशन के रेलेटेड कारे हो हमने पिछले साल इंटराक्शन विद आई एएस जैसे प्रोग्रामस कराई चाहिए हम चातर संग में नहीं थे समाजिक समरस्ता को लेके हमने राली की हमने स्टूडेंट कीई तो इस तरीक के बहुत सारे युनिवरिसिटी में हम ने कारे कार आसे कि जो कि चातर संग में आने वाले संगठन भी नहीं करतेeties परन्तों विद्यारथी परश्ट चातर संगठन में ना आने के बावजूद भी करता है तो कही न दर है कि यदि वद्यारथी पंजाब उनिवरस्टीख के अंदर वह साइड हो कि को हराने के लिए काम करते हैं ना कि अपनी जीत के लिए काम करते हैं पर ईक कारम देख्या गया है क्या है कि लंबे समय तो देख्या है मैं एक शौप होंदासी पंजाब देविच तहुन कितना किते हो कट दा जा रहे है त समाज दे प्रती होवे, चाहे युनिवर्स्टी प्रती होवे, चाहे कॉलेज दे होवे, चाहे स्टूडन दी लाइप दे होवे, कोई खास फर्क पहेगा. देखें, अगर आप कह रहे हैं कि ABVP का स्कोप घट रहा है, तो मैं इसके साथ completely agree करूँगा ही ने, क्योंकि अगर स्कोप घट रहा होता, तो चंडिगड के अंदर ही अगर मैं आपको example दे दूँ, DAV College के अंदर विध्यारती परिश्यत, चातरसंग के अंदर विध्यारती प चंडिगड के comparison में देखें, इवन पंजाब उनिवर्सिटी के अंदर भी largest single student organization ABVP है, और आप किसी भी और organization से भी जाके अगर आप ये प्रशन करेंगे, तो वो इसमें आपको यही जवाब देंगे, तो वो इसमें आपको यही जवाब देंगे, तो जो अच्छे कारण के आइवे कर रहे हैं, यदि वेक काउंसिल के अंदर आ गए, तो उनको और जादा मोमेंटम मिल जाएगा, और उन्हें काउंसिल से आने वाले समय में हटा पाना मुश्किल होगा, तो अगर स्टूडन्ट में जैसे कि मैंने पहले का अभी नशे को लेकर कही ना कि रुजान बढ़ता जा रहा है, तो चंडिगर्ण में ऐसी कोई मुहीम चलाई जाएगी, जिससे नशे से नौजवानों को दूर रखा जा सके। इससे अच्छूता नहीं रहेगा, हमारे सभी कैमपस के अंदर इस मुहीम को लेकर काम किया जाएगा, और पूर्व में भी विद्यारती परशद ने ऐसे बहुत सारे चोटे-चोटे कारेक्रम करवाएं हैं, जिनका उद्देश यही रहा गया है कि आप यूथ को, यूथ क students को felicitate किया है, toppers को felicitate किया है, और even कि जिस ताइम पर पूर्व में G20 की presidency इंडिया को मिली, तो उस ताइम पर एवल विद्यारती परिशद एक मात्र ऐसा संगठन था पंजाब विश्विद्याले के अंदर जसने उसको भी celebrate किया, तो इस तरीके से हम कभी हमेशा हमारा effort जो है, that is to channelize the youth in the right direction, कि youth की जो energy है, youth is extremely powerful, तो उनकी energy को रॉंग की जगे right direction में channelize किया जाए, और उसमें नशा मुक्ती अभियान ये भी हमारा एक विशेश फोकस रहेगा आने वाले समय में. जोजवाना दे प्रती नशे दे वजदे रुजदा आनू देखते होई, एबीपी बलो एक जड़ा परस्ताफ पारित किता गयाते, चंडिकर दे विच में, एबीपी बलो बच्चे आली, नवजवाना ली जड़ा है, एक मुहीम जड़ी है, चलाही जाएगी, ताकि यो न अशे तो दूर है सेकंड, विडियो जनिश हरिंदर दे नाल, विजेवरा, दे फैक्ट न्यूज, चंडिकर.